हेलो गाइस, तो कैसे हो आप लोग? I hope अच्छे होंगे। तो मेरा नाम है रोहित कुमार और आज हम B.sc final year की बुक Linear Algebra और इसका chapter number two basis and dimensions की थ्योरम नंबर को सिक्स आज हम सॉल्व करेंगे। ओके, तो ये इंपॉर्टेंट थ्योरम हो सकती है पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से, और ये थ्योरम मुझे किसी ने व्हाट्सएप पे सेंड किया हुआ था, ठीक है, किसी भाई ने मुझे ये सेंड किया था। तो आज हम ये थ्योरम को सॉल्व आउट करते हैं, प्रूफ करते हैं। आपको इस थ्योरम का ना मैं फील दिला दूंगा बेस्ट। अब बस बुक में जो थोड़े से अलग स्टेप यूज किए गए हैं, बस क्राइमिंग नहीं करनी है, आपने समझना है, Linear combination से रिलेटेड है तो आपने ये पूरा का पूरा एक बार समझ लेना है, मतलब समझ लेना, पढ़ लेना है। ओके, आगे हम सीधा प्रूफिंग, प्रूविंग पे जाएंगे। तो जल्दी से हम करते हैं इसका सोल्यूशन पार्ट को स्टार्ट। ओके, तो ये रही आपके पास थ्योरम नंबर सिक्स। देखो इसको करने से पहले ना आपको साइड में एक नंबर दिख रहा है ना, मान लो आपको किसी भी क्वेश्चन में प्रॉब्लम आती है तो मुझे आप व्हाट्सएप कर सकते हो, आपको वो क्वेश्चन पीडीएफ के रूप में या तो वीडियो के रूप में मिल जाएगा। ओके, तो हम जल्दी से आते हैं इस क्वेश्चन को। इस क्वेश्चन का फील लेने के लिए आपको वीडियो में बने रहना है। ओके, अगर ये क्वेश्चन आपको समझ आएगा तो आपने इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना है, क्योंकि मैं हर बार भूल जाता हूँ बोलना। तो इस क्वेश्चन को करने से पहले ना आपको ये एक फार्मूला दिख रहा है ना, ठीक है, तो ये आपको याद करना पड़ेगा। ओके, क्या करना पड़ेगा, लर्न करना पड़ेगा। आपको ये पता होना चाहिए कि इसका कहाँ पे यूज होना है। तो बुक में यही यूज किया गया है, तो बुक में ऐसा कुछ नहीं दे रखा है, तो आपको ये पता होना चाहिए। स्क्रीनशॉट खींच लेना है या तो लिख लेना है, ठीक है। इसको मैं थोड़ा सा साइड में करता हूँ। ओके, तो अब आते हैं अपने क्वेश्चन पे। तो ये पहले इन्होंने बोला कि if V F is a vector space then proof that the set S. अब देखो एक सेट दे रखा है हमारे पास किसका, B one B two B three up to so on B N, ये वेक्टर स्पेस का सेट दे रखा है। अब देखो इसके लिए हमें क्या चाहिए, एक Linear combination के लिए सबसे पहले हमें दो फंक्शन चाहिए होते हैं, एक अल्फा और एक बी। तो यहाँ पे बी तो मिल रहा है, अब हमें अल्फा की जरूरत है, तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, देयर एग्जिस्ट ए स्केलर, तो ऐसे लिखो scalar alpha one comma alpha two comma alpha three up to so on, क्या आएगा, alpha n belongs to F. और आप क्या कर लिख सकते हो, equal to not zero all zero, ठीक है, मतलब ये सभी के लिए जीरो नहीं होगा, इतना आपने याद रखना है, ठीक है। अल्फा एन या अल्फा वन किसी एक के लिए जीरो पुट आउट कर सकते हो। ओके, तो आगे देखो इनका कॉम्बिनेशन बना दो, अल्फा को बी वन के साथ मल्टीप्लाई कर दो, अल्फा वन और B one, okay, alpha two और बी टू और alpha three B three up to so on, क्या आएगा, अल्फा एन बी एन। इस चीज को समझते हो ना, देखो अल्फा एन की जगह पे जीरो अप्लाई कर सकते हो आप, या अल्फा थ्री की जगह पे, अ, जीरो अप्लाई कर सकते हो। ओके, आगे देखो कैसे करना है हम, और इन्होंने बोला कि alpha m equal to not zero. Sir यहाँ पे तो एन चला है, एम कहाँ पे आ गया ये भी बताते हैं। आपको क्या करना पड़ेगा, एन की जगह पे रिप्लेस करवाना पड़ेगा एम। तो आपने क्या कर क्या कर सकते हो, इधर एन की जगह पे एम अप्लाई कर सकते हो। और ये जो एम है ना, m is a largest number या लार्जेस्ट फिक्स होता है। ओके, आपने ऐसे लिख लेना, बुक में देख लेना है। ओके, तो आगे बढ़ते हैं, इसकी जगह पे क्या अप्लाई करना है, एम अप्लाई करना है। Alpha one B one, alpha two B two plus alpha three B three, अगले केस में ये वाला नहीं लिखूंगा। Okay, plus up to so on alpha m और क्या आ जाएगा बी एम। ओके, इतना तो क्लियर हुआ ना। आगे देखते हैं, आगे जो फार्मूला यूज होगा मैं इधर रख देता हूँ, इस फार्मूले को आपने चेकआउट कर लेना है इजी से, है ना। आगे देखो कैसे करना, बुक में भी देखते रहना। आगे मैं लिख लेता हूँ अल्फा वन बी वन। ये वीडियो थोड़ी सी लेंथी हो सकती है तो वीडियो में बने रखना, मैं ये थ्री वाला स्किप कर रहा हूँ। Okay, plus up to so on, देखो अल्फा एम और बी एम, इधर देखना जरा फार्मूले में, देखो alpha one B one alpha two B two, मुझे मिला प्लस अप टू सोन, मेरा तो आगे आना चाहिए था अल्फा के माइनस वन और बी के माइनस वन। एक बात हमेशा याद रखना है, जो ला पहले वैल्यू मिलती है ना जे मिलेगी, उसके बाद एन वाले वैल्यू मिलते हैं। ओके, पहले माइनस मिलेंगे, plus up to so on minus वाले मिलेंगे, फिर उसके बाद प्लस वाले मिलेंगे। ओके, इतना आपने याद रखना है। अब देखो हमारा जो वैल्यू कहाँ पे मिल रहा है, बस जहाँ पे के की जगह पे क्या है, एम है, इतना आपने याद रखना है, ठीक है। तो हमारा ये वाला वैल्यू क्या है, स्किप है, तो हमारा सीधा कहाँ पे, यहाँ से लेके कहाँ हम आगे, यहाँ पे प्लस पे आगे सीधा, तो हमारा वैल्यू कहाँ बढ़ रहा है, ये आगे की ओर बढ़ रहा है ना, बुक में देखते रहना ध्यान से। ये हमने स्किप किया, ये वाला लिखा हुआ है इन्होंने, तो सीधा अल्फा एम और बी एम, ये सीधा मतलब ये वाला वैल्यू इसके बीच में आ गया, ठीक है। आगे देखो ध्यानपूर्वक, plus alpha m plus one, देखो यहाँ पे के प्लस वन है तो एम प्लस वन और बी एम प्लस वन, ऐसे टू के लिए भी आ सकता है। तो सीधा हम कहाँ पहुंच जाते हैं, हम अपने इस पॉइंट पे पहुंच जाते हैं alpha m B m. Okay, book में ऐसा नहीं दे रखा है, आपने क्या करना है, इस अल्फा ये वाला है ना अल्फा एम प्लस वन, इनकी जगह पे जीरो अप्लाई कर देना है। ये जो अल्फा एम है ना इनकी जगह पे जीरो अप्लाई कर देना, अल्फा वन बी वन इसकी जगह पे नहीं करना है but okay, alpha two B two plus up to so on alpha m B m, ठीक है। तो ये आ गया जीरो, तो ये हमारे पास बच गया B m plus one plus up to so on, इसकी जगह पे क्या आ गया जीरो, तो बी एम आ गया, ठीक है। आप ऐसा कर सकते हो कि कोई भी गलत नहीं करेगा।
तो ये देखो ये जितना इतना इतना पार्ट क्या बन गया, जीरो के साथ मल्टीप्लाई किया तो जीरो ही बन गया ना, हमें सोल्व आउट तो करवाना पड़ा। आप तो ये भी बोल सकते हो कि सर सीधा लिख सकते थे, लिख सकते थे कोई, ठीक है, पर हमें मेंशन तो करवाना ना फार्मूले के साथ। तो ये तो सीधा जीरो बच गया, हमारे पास क्या बच गया सीधा ही alpha one B one alpha two B two plus up to so on alpha M B हम ये लिख सकते थे, ठीक है। अब आपने क्या करना है, एम की जगह पे वन अप्लाई कर देना है। यहाँ पे देखो हमें वही टर्म मिलेगी, ये फर्स्ट स्टार्ट हो गई, लास्ट में वही टर्म मिलेगी। देखना एम की जगह पे क्या करना है वन, तो हमें क्या मिलेगा इधर अल्फा, और आगे क्या है ये जीरो है, ठीक है। तो अल्फा वन और बी वन करो अप्लाई, इधर अल्फा वन और बी वन यही मिला है ना, तो इज इक्वल टू जीरो। अब देखो हमें क्या करना है, इन्होंने बोला हुआ है कि अल्फा मतलब अब बी वन जीरो, इसके बाद मैं यहाँ पे करता हूँ, ठीक है, alpha one B one is equal to zero, तो यहाँ पे बी वन का वैल्यू निकालो, ठीक है, वेक्टर स्पेस का वैल्यू निकालो जीरो अपॉन अल्फा वन, तो जीरो अपॉन अल्फा वन कितना होता है जीरो, ठीक है। तो बी वन का वैल्यू कितना आ गया हमारे पास, जीरो आ गया। इतना तो आपको क्लैरिफाई हुआ ना। अब देखो अब हम अल्फा वन की जगह पे इक्वल टू नोट जीरो कर देंगे, ठीक है। किसी एक को जीरो रख सकते हैं, दोनों में से दोनों को एक साथ जीरो नहीं रख सकते, तो मुझे पूरे के पूरे दोनों फंक्शन ही जीरो हो जाएंगे, ठीक है। समझ आ रहा है ना इतना बुक में, ऐसे करना है आपने, ठीक है। आगे देखते हैं, आगे हम नेक्स्ट पेज पे करते हैं, ओके। तो इतना तो हमारे पास आ चुका था बेस्ट फील के साथ। देखो आगे क्या करना है, आपने बीच एक ना कॉन्ट्राडिक्शन अप्लाई करनी है। इधर कॉन्ट्राडिक्शन क्या होनी चाहिए, वन से छोटी होनी चाहिए, सुन रहे हो ना ध्यान से, और टू से बड़ी होनी चाहिए, सुन रहे हो ध्यान से। देखते अभी करते हैं, कॉन्ट्राडिक्शन हमें अप्लाई करनी पड़ेगी। देखो हमारे नंबर क्या चले हुए हैं, एम चले हुए ना, तो m less than one, okay. और हमारा चला है एक लीस्ट अपर बाउंड और ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड। सर ये क्या होता है, ये देखो ये लेस वाला होता है ना, हमेशा याद रखो, इसको देखो समझो ध्यान से, m less than equal to n, इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, तो उसको मैं ऐसा ना लिख सकता सर ये इसको ऐसे क्यों लिखे, अरे इसका मुंह देखो ना किसकी तरफ है, एम की तरफ है, तो मैंने एम की तरफ कर दिया, इसका मुंह देखो किसकी तरफ है, एन की तरफ है, तो इसका मतलब हुआ एम की वैल्यू हमारे पास एन भी हो सकती है और एन से कम भी हो सकती है। इतना अपने बात एन क्या है, कोई इंटीजर हो सकता है, एन की वैल्यू कम हो सकती है, मतलब माइनस में भी जा सकती है, इतना आपको याद होना चाहिए। और एम की वैल्यू हमारी टू भी हो सकती है और टू से ऊपर भी जा सकता है, टू थ्री फोर फाइव जितना भी जा सकता है, ये आपको क्लियर हुआ। और इन दोनों में से आपका ये हुआ लीस्ट अपर बाउंड और इसमें से हुआ ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड। अरे ये देखो ना ग्रेटेस्ट वैल्यू मिल रही है तो ग्रेटेस्ट हुआ ना, ये लीस्ट है तो ये लो वैल्यू मिल रही है तो लीस्ट लिख दिया, क्लियर हुआ इसका मतलब आपकी वैल्यू जो भी है माइनस और टू के बीच में होनी चाहिए, मतलब लेस देन और ग्रेटर देन के बीच में होनी चाहिए, और वो इक्वल टू भी होनी चाहिए, दोनों की इक्वल टू होनी चाहिए, ठीक है। इतना तो आपको क्लियर हुआ।
हाँ जी, आगे देखो कैसे करना है, वीडियो लेंथी हो सकती है तो वीडियो में बने रहना है आपने। ये वाला एक बार फिर से लिख दो आप, पर लिखना कैसे, जे अल्फा एम ऐसे करो, अल्फा एम और बी एम, ठीक है, तो उसको थोड़ा सा अलग तरीके से लिख दो। ये फार्मूला है ना, देखो अल्फा एम बी एम ने थोड़ा सा रियलाइज करके लिख दो, alpha one B one alpha two B two, okay, plus up to so on plus alpha M minus one आया था कहीं ना कहीं, देखो आ रहा है ना ये अल्फा एम माइनस वन और B M minus one, book में बिल्कुल सीधा ट्रैक लिखा हुआ, हम फार्मूले के मुताबिक चले हुए हैं, ठीक है। मान लो जहाँ पे एल अल्फा एम और बी एम ले लिया, क्योंकि हमें बनाना तो है ना, कुछ ना कुछ तो चीज माननी पड़ेगी, है ना। तो आगे देखो बुक में थोड़ा सा शॉर्ट किया हुआ, तो हम एक स्टेप जहाँ से माइनस कॉमन ले लेते हैं, तो alpha one B one, sir ये कैसा minus common, alpha two B two. अब इन्होंने बुक में एस सीधा दे रखा है, ओके, ये माइनस है, ये ये डैश जो डैश वाले हैं, ओके, ये भी माइनस है, तो अल्फा एम माइनस वन और बी एम माइनस वन। अरे देखो ना ध्यान से, ये माइनस को इसके साथ मल्टीप्लाई किया तो प्लस हो गया, ऊपर वाला ही तो मिलेगा, ठीक है, तो सबके साथ प्लस होता जाएगा, ये माइनस मल्टीप्लाई होता जाएगा तो प्लस बनते जाएंगे। अब देखो जहां से निकालो बी एम, तो जे बी एम अल्फा वन इसके नीचे भी चला जाएगा, इसके नीचे भी, सबके नीचे डिवाइड हो जाएगा। तो इतना आपको क्लियर होना चाहिए। माइनस अल्फा वन तो अल्फा एम, बुक वालों ने जहाँ से थोड़ी सी गलती हुई है बुक वालों से, ठीक है, ठीक कर लेना। प्लस माइनस के अंदर लिखा जाएगा अल्फा टू और अल्फा एम, क्योंकि डिवाइड में जाएगा ना ये, और इधर आ जाएगा हमारे पास B two plus up to so on, ये प्लस आएगा minus alpha M minus one divided by alpha M नीचे आएगा और बी एम माइनस वन। इतना आपको क्लियर हुआ, बुक वालों ने अब लिखा हुआ, अब आया हुआ उनका आंसर, ठीक है, इस तरीके से। तो हमने देख लो कैसे किया हुआ, थोड़ा सा फार्मूला लगा के किया हुआ, ओके। आगे देखो कैसे करना, अब आपका आंसर आ चुका है। B M can be express, क्या एक्सप्रेस कर रहा है, ये एक वेक्टर स्पेस कर रहा है, बट ये वेक्टर स्पेस किसका है, Linear combination का। Linear combination तभी बनता है जब अल्फा वन भी और बी वन भी हो, ठीक है। तो मुझे बोला जाता है vector space B one B two up to so on किसका हो जाएगा, बी एम माइनस वन, ठीक है, क्योंकि ये जो अल्फा है ना, ये स्केलर क्वांटिटी है आपकी, ठीक है, स्केलर में बोला जाता है इसको, ओके, एग्जिस्ट करते हैं। अब देखो इसका करना है हमने कन्वर्सली पार्ट, तो कन्वर्सली पार्ट है आपके लिए इम्पोर्टेंट भी है और आपने समझना भी है। कन्वर्सली पार्ट में क्या करना है, आपने एक ही चीज प्रूफ आउट करनी है, इसको ले लेना B K belongs to S. अब के वाले फंक्शन ले लिए हुए हैं, ठीक है, कैन बी एक्सप्रेस आपने लिख लेना है, ओके, कैसे भी करके। अब देखो कन्वर्सली के लिए हमें क्या लेना पड़ेगा, एक आ, बीटा लेना पड़ेगा। ऊपर वाले के लिए क्या लिया था अल्फा ना, जहाँ पे बीटा ले लेते हैं तो थोड़ा सा शॉर्ट तरीके से करते हैं, बी के इज इक्वल टू इधर आ जाएगा beta one B one beta two B two plus up to so on.
plus beta k minus one और इधर क्या आएगा बी के माइनस वन, बस यही फार्मूला है ऊपर वाला। ओके, आपने देख लेना कौन सा यूज किया गया है। ओके, आगे देखते जाओ क्या करना है। इन्होंने ये भी लिखा हुआ आगे beta one beta two up to so on beta k minus one belongs to F, ऐसे आप लिखना चाहते हो तो लिख सकते हो, नहीं तो सीधा डायरेक्ट करो। ओके, अब देखो ध्यान से, इधर लिखो बीटा बी वन, ये भी लिख दिया, बीटा बी टू और B two plus up to so on beta k minus one और बी के माइनस वन, इसको ना इनके साथ ये बी के माइनस का बी के अप्लाई किया हुआ है उन्होंने, ठीक है, माइनस का बी के ही अप्लाई किया हुआ है, ठीक है, सिर्फ ये वाला यहाँ पे प्लस मिल रहा है ना, ठीक है, इन्होंने क्या किया हुआ है जहाँ पे माइनस का अप्लाई किया हुआ है इसको प्रूफ बनाने के लिए, अल्फा वाले क्यों है काट दिए हुए हैं ना कि ये अलग लिख लिए हुए हैं। ओके, अब ध्यान से देखो, सिर्फ हमने यहाँ पे माइनस लगाना है प्रूफ करने के लिए। ओके, आगे देखो क्या करना है, बीटा बी वन ये आ गया, बीटा बी टू और बी टू आ गया, plus up to so on beta b k minus one और बी के माइनस वन इधर लगाया प्लस, तो इधर वन आ गया ना, तो इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, तभी ऐसा बन जाएगा ऊपर जैसे। हाँ जी, आगे देखो आ, आपको इतना पता होना चाहिए कि क्योंकि ये जीरो बी के प्लस वन, ठीक है, ये है ना, इसकी जगह पे क्या पुट कर रहे थे, जीरो अप्लाई कर रहे थे ना, हाँ, तो zero b k plus one plus up to so on, मैं सीधा लास्ट का आंसर लिख रहा हूँ, ठीक है, जीरो बी एन ये वाला सीधा ही, ठीक है, बीच ये वाला टू के लिए नहीं किया मैंने, इसकी जगह पे जीरो पुट किया तो सीधा बी एन आ जाएगा। ओके, एन अप्लाई कर लो या कुछ भी अप्लाई कर सकते हो आप। ओके, तो ये ब्रैकेट में बंद करना चाहते हो तो कर भी सकते हो। देयर एग्जिस्ट क्या आ जाएंगे स्केलर, ये बीटा वन क्या है हमारे पास, बीटा वन और बीटा टू आर स्केलर, ठीक है, क्या है ये स्केलर, और कहाँ तक मिले हमें बी के माइनस वन और बी के, सॉरी बी बीटा मैं बी के बोल रहा हूँ उसके लिए, सॉरी। ओके, तो आपने ऐसा करना है इक्वल टू माइनस वन, हमें न्यू फंक्शन क्या मिला है, एक माइनस का मिला हुआ ये, ठीक है, तो उसको हमने क्या किया बीटा बी के क्या लिया हमने माइनस वन, तो ये कभी भी हमने equal to not zero. Okay, ऐसा आपने काम करना है। ये देखो ये इतना जो प्रोसेस है ना, ये आपको क्राइमिंग करना पड़ेगा थोड़ा सा। ओके, तो आपने इतना समझ लेना है ये वाला। आगे देखो आपका आंसर आ गया, फिर सीधा ही सीधा लिख सकते हो बीटा बी वन, एक लाइन लिखी हुई है वो आपने नहीं लिखनी है, beta b one plus beta b two ऐसे लिख सकते हो, plus up to so on beta n और b n equal to zero. तो यही आपका आंसर है। लास्ट में आप ऐसा लिख सकते हो b one b two up to so on b n are linear dependent vector. Okay, तो यही आपका आंसर है। जो मैंने एक लाइन स्किप की है ना, ठीक है, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। बस ये ऐसी जहाँ पे बीटा के प्लस वन है ना, ठीक है, बीटा के प्लस वन इसकी जगह पे जीरो अप्लाई की हो, सॉरी थोड़ा सा ये है ना बीटा, इसको मैं बीटा के प्लस वन है, इसकी जगह पे जीरो अप्लाई किया हुआ है, तो मैंने लिखा नहीं है, ठीक है, तो मैंने लिखा नहीं है। ओके, तो हमारे पास यही आंसर है, तो आपने देख लेना है, ठीक है। अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर देना है। तो ऐसे ही हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye and take care.